Hello friends, welcome back to my channel. सर्दियों का मौसम है तो सर्दियों में तो धूप सेकने सभी बैठते होंगे। आज मैं अपनी छत पर जब धूप में बैठी थी तो मैंने देखा मेरे कुछ गमले पुराने लगने लगे हैं। जब आप गमले लेकर आते हैं, नए होते हैं तो सभी को खूबसूरत लगते हैं, लेकिन धीरे धीरे ये डल होने लगते हैं, इनका कलर जाने लगता है। तो आज मैंने अपना जादू का पिटारा खोला और इनको कलर करने का सोचा। ये मैं कुछ दिनों पहले लाई थी, इसे मैंने यूज़ करने के लिए किसी और काम के लिए रखा था, लेकिन आज लगता है इसे मैं गमलों पर ही यूज़ करूँगी। तो कुछ कलर मेरे पास पड़े हुए थे और कुछ कलर मैं नए लेके आई थी। हमेशा गमलों पर आपको एशियन पेंट का इस्तेमाल करना चाहिए। ये डिब्बी तीस तीस रुपए की मिल जाती हैं और आपका गमला सुंदर भी बना देती हैं। काफ़ी दिनों तक इनका कलर टिका भी रहता है। फ्रेंड्स, जब ये पॉट मैं लेकर आई थी तो ऑरेंज कलर का था, काफ़ी सुंदर लगता था। धूप और बारिश के कारण इसका कलर काफ़ी डल हो गया है, जो पुराना पुराना सा लगने लगा है। मैंने यहाँ पर येलो कलर लिया है। येलो कलर से पहले मैं पूरा पॉट कलर कर दूँगी। फ्रेंड्स, काफ़ी दिनों से मैं वीडियो देखती रहती थी, सभी लोग स्माइली फेस वगैरह बनाते रहते थे, उनके गमले मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए। तो मैंने भी क्या किया, फिर येलो कलर उठाया, पहले पूरे गमले येलो कलर के मैंने कलर कर दिए। इसके बाद मैंने तरह तरह के फेस बनाए। आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा पॉट सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। उस इमोजी को मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भेज सकते हैं और आपने भी ऐसे अगर गमले बनाए हैं तो वो भी मुझे कमेंट करना ना भूलिएगा। तो जिसका मुझे कमेंट सबसे ज़्यादा पसंद आया उसे मैं अपने पास से एक प्लांट ज़रूर दूंगी। मैं अपने अगले वीडियो में उसका नाम ज़रूर अनाउंस करूंगी और वो अपना पसंदीदा प्लांट मुझसे ले सकता है। तो मैंने यहाँ पर मार्कर का यूज़ किया है। मार्कर मैंने परमानेंट यूज़ किया है, इससे अच्छे से डिटेलिंग हो जाती है। फ्रेंड्स, जिसकी ड्राइंग ज़्यादा अच्छी हो वो ब्रश का यूज़ कर सकता है। मुझे तो ड्राइंग बहुत ज़्यादा नहीं आती तो इसलिए मैंने मार्कर का यूज़ किया है और बहुत ही आसानी से ये हो गया। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो की स्पीड बढ़ाते हैं और फटाफट से अपना वीडियो ख़त्म करते हैं और दिखाते हैं मैंने कौन-कौन सी इमोजी बनाई है और कैसे लग रहे हैं ये मेरे प्लांटर। जब भी आप गमलों पे पेंट करें तो उसे एक दिन धूप में सूखने को ज़रूर रखें। एक तो फ्रेंड्स मैंने ये फेस बनाया है जो ऊपर की साइड ही देख रहा है और एक मैंने चश्मिश बनाया है जो देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। इन सभी गमलों को कलर करने में मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगा, बहुत ही आसानी से हो गए। पहले आप येलो कलर कर लीजिए, उसके बाद आप डिटेलिंग कर लीजिए। देखिए कितने ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं, पूरा ही लुक बदल गया है। पुराने गमले कैसे थे और नए गमले अब कैसे लगने लगे हैं। इस तरह से आप भी कलर करके इन्हें खूबसूरत बना सकते हैं और सर्दियों में अपना बगीचा खूबसूरती से सजा सकते हैं, क्योंकि सर्दियों में इतने फूल आते हैं। इस तरह के गमले आप लगा देंगे तो आपके गमले भी अच्छे लगेंगे और फूलों से तो बाहर हो ही जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, कलर करने के बाद ये किस तरह से लग रहे हैं, एक देखिए ये बनाया है मैंने नॉटी सा, कैसा लगा आपको? और दूसरा मैंने ये बनाया है, बहुत ही ज़्यादा फ़नी है। और तीसरा फ्रेंड्स मैंने ये सैड सा बनाया है, थोड़ा अच्छा लगता है। इसके अलावा चौथा मैंने ये दिल वाला इमोजी बनाया है जो सबको ही पसंद आता होगा, अक्सर आप अपने फ्रेंड को मैसेज करते होंगे। और एक ये बनाया है जो तिरछी निगाहों से शरारती तरह से देख रहा है। एक तो ये देख रहा है मेरे ऊपर कितने सारे फूल आए हैं। एक ये चश्मिश जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है, जिसके दांत भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। इसके अलावा मैंने एक लेडी बनाई है। अब देखते हैं ये एक साथ में कैसे लगते हैं। ये देखिए कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। पुराना वीडियो देखेंगे तो उसमें देखेंगे गमले कैसे हो गए थे, अब इनका लुक ही बदल गया है। जो भी देखेगा उनकी तारीफ़ करते नहीं रुकेगा। और ये और गमलों के आगे बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। आपको कैसे लग रहे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और जो भी मेरे दोस्त सर्दियों में खाली बैठकर धूप सेकते हैं उन्हें ये काम पकड़ा दीजिए, पेंट वगैरह करते रहेंगे, गमले भी खूबसूरत लगेंगे और आपका बगीचा भी सुंदर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए इतना ही। Thank you.